जय माता दी दोस्तों, एस्टोलोजी और वास्तू ज्यान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत हैं। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में, जोतिश शास्तर का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की देनिक दिन चर्या को सफल बनाने के लिए, हमारे देनिक राशिक फल के बारे में पता होना चाहिए, तो आईए, आज की इस वीडियो में हम जानते हैं, मेश राशी वालों का, 11 और 12 फरवरी 2021 का देनिक राशी फल कैसे रहेंगे, आपके ये आने वाले, दो दिन, चलिए जानते हैं, अपने जीवन में नकारात्मक्ता लाने वाले लोगों से दूर रहें, आपको यह जानकर अचरज होगा कि जिसे आप अपना हमराज समझते थे, वही आपके बारे में उलटी सीड़ी बातें पहला रहा हैं, ऐसे लोगों से साफध पर लेटे हुए जंक फूड खाते रहें, आपको आराम के लिए कुछ रिलाक्स करने वाकी तकनीकों का अभ्यास करना चाहिए या किसी प्रोफेशनल से मसाज करवानी चाहिए, अपने खाने का ध्यान रखें, आपको जंक फूड पसंतुब बहुत हैं, लेकिन वे आपकी सेहत को नुकसान पहुचाते हैं, आपको अपने स्वास्ते का और बारी की सिध्यान रखना होगा, आप अपने पार्टरनर की किसी काम भाव भंगिमा से आज चरे चकित रहे जाएंगे, अगर आप अंतरंग डिनर आदी पर जाते रहे हैं तो आज भी ऐसे ही एक मज़ेद पा रहे थे जिसका असर आपके व्याहवार में भी जलक रहा था पर ये समय ये सब बाते छोड़ कर कुछ कर दिखाने का समय है और साथ ही साथ अपने इस व्याहवार को बदलने का भी, आप बिना भाय भीतुए निरुन अलिये जो की आपके भविशे के लिए अच्छा सा आप किसी अच्छे जानकर से भी अपने पैसे और अपने पेशे से सम्बंदित सुझाव ले सकते हैं जो की आज फाय देमंद साबित होगा, अपने कामकाज के बारे में गंभीरता से विचार करें, आपको दूसरों की सलह पर ध्यान देना होगा, नए लोगों से मुलाकात होने से आपको कुछ फायदेव हो सकते हैं, शिक्षा, बिजनेस, नौकरी या महत्वपून कागजाद से जुड़ी यात्रा हो सकती है, यात्रा के दोरान ही कई नई बातें आपको अपतार चल सकती है, विवा सम्बंधी चर्चा हो सकता है, किसी सकारात्मक व्यक्ति से लेकिन ज्यादा खाने से बचें, क्योंकि यहां आपकी अगली सुबह खराब कर सकती है, फ्रोपटी से जुड़े लेन देन पूरे होंगे और लाब पहुंचाएंगे, गलत बातों को गलत वक्त पर कहने से बचें, जिनहें आप चाहते हैं, उनका दिल दुखाने से बचे व्यक्त गत संबन संबेदनशील और नाजुक रहेंगे, अगर आप दफ्तर में सोशल मीडिया का ज्यादा उप्योग करेंगे, तो आज पकड़े भी जा सकते हैं, अगर आज आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको अपने सामान की अत्रित सुरक्षा करने की जरूरत है, देशी व्यापार और संबन्धों की भी संभावना है, धिल्चस्प लोगों से मुलकात होगी, सही समय आने पर यह संपर आपकी उनत्ती में बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, प्रतिष्ठा और पदोन्नती में एक दम उतार या चड़ाव या अधिकारियों के सा बहुत नजदीकी या मद्भेद का सामना कर सकते हैं, परिवार के मुद्दों पर ध्यान दें और इस समय चल रहे मद्भेदों को हल करने के लिए मेहनत करें, मार्ग दर्शन और शांती के लिए अध्यात्मिक्ता का सहारा लें, आपका पती-पत्नी या कानुनी साथी तना पून हो सकता है, अव्यवस्था, समझ में कमी और अन्य परिशानिया उनके लिए एक संकेत है, आपके पार्टनर के परिवार में मृत्यू या कोई बड़ा संकट का समय आ सकता है, आप अपने सहयोगियों पर बहुत अधिक निर्भर हैं और उनके साथ अक्सर बाचीत करन चाहते हैं और आपका यह निर्भर रहने का स्वभाव आपको अस्पष्ट बना सकता है, अभी आप चरम स्थितियां जैसे अधिक मोटे होना या बहुत अधिक बजन का कम होने का सामना कर सकते हैं, आज के दिन कई बार आपको ऐसा लगेगा कि काम करने में मन नहीं लग र जब भी कई ग्रहों का प्रभाव या सहयोग मिलता है तो सभी ग्रहों के गुण भी प्राप्त होते हैं, व्यापार में अच्छी उनत्ती के मार खुलते दिखाई देंगे, स्वास्त में अपने पैरों के केर करें जिसमें खास्त और से अपनी जांग की देखभाल अवश् आज का दिन पूरी तरह आपके पक्ष में नहीं है, आज आपका अपनी नियमित दिंचरिया में जरा भी मन नहीं लगेगा, आज आपको परेशान करने वाली कुछ स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है, आपको अपनी किसी पुरानी गलती के लिए जवा देना होगा, ह हो सकता है कि आपका जीवन साथी या आपका बिजनेस पार्टनर ही आपसे इस बारे में कोई प्रशन पूछे, जिसका कोई उत्तर देने में आपको घबराहट महसूस हो, हो सकता है कि किसी रिष्टेदार या दोस्त के साथ कुछ कठिन मसलों पर कठिन बाचीत हो, दूसरो नए व्यक्ति से परिचमे होगा, यात्रा हो सकती है, आज आपके मन में अपने प्रेमी या जीवन साथी के लिए रोमांटिक भावनाय होंगी, लेकिन आपके साथी के मन में आपको लेकर कुछ सवाल होंगे, साथ में समय बिताने का आपका इरादा इस अन्दबन के कारण प्रभावित होगा, आज आपकी पैसों की स्थिती संतोष जनक रहेगी, लेकिन आज आप अंधादुंद खर्च कर सकते हैं, नौकरी में आज आपको अच्छी सफलता और अपने साथियों का समर्थन मिलेगा, अलाकि अधिकारियों का रव्य या निराशा जनक रहेगा, आज आपका स्वास्थे अच्छा रहेगा, आज आप में बहुत उर्जा रहेगी, स्वास्थ पर मौसम का प्रभाव पढ़ सकता है, थोड़े साब्धान रहें, आज विद्यार्थियों पर पढ़ाई का बहुत दबाव रहेगा, आपको अपनी मेहनत और परणामों से नि रिद्धी होगी, व्यापार में विस्तार हो सकता है, आपके कामकाज में सुधार आने के योग बन रहे हैं, इस सब्ता के आखरी में आपको धन लाब मिल सकता है, आपके जो भी अधूरे रोके हुए कारे हैं वे सफलता पूरवक पूरे होंगे, आपको अपने करियर में तरक्की हासिल करने के अफसर प्राप्त हो सकते हैं, लाब की दृष्टी से यह सब्ता बहुत ही बेहतर साबित होगा, आपके कामकाज की प्रशंसा हो सकती है, समाजिक शेत्र में मान समान की प्राप्ती होगी, मेश राशी वाले आज सकारात्मक्ता रखें, कानून से संब कामले पर आप बारीकी से विचार कर लें, आवशक निर्नसोच समझ कर करें, आज आप अपने परिवार के साथ समय बिता पाएंगे, इससे उन्हें आपके बारे में अच्छा लगेगा और उनके प्रती आपकी निष्ठा भी प्रतीत होगी, विशेश रूप से यह जरूर आने में मदद करेगा, छोटे लोगों के साथ साथ आपके जीवन साथी के द्वारा लाईगी समस्याओं को हल करने की आपकी योगता आपको उनका प्रिये बनाएगी, वे आपके प्रती अधिक प्रेमी होंगे, आप काम में व्यस्थोने के बावजूद, आज आप आपके प्रिये व्यक्ति के साथ कुछ फल बिताएंगे, यह समय आपका रिष्टा अधिक द्रिंड करने में सहायक होगा, और बहुत प्रेम करने की वज़े से आप इसके लिए समय निकाल पाएंगे, आपके लिए आज का दिन बहुत लाब दायक रहेगा, आमदनी में बड़ उत ठाक रहेगा, लव लाइफ के लिए आज का दिन उतार चड़ाव से भरा रहने वाला है, आपके लिए आज का दिन बहुत लाब दायक रहेगा, आमदनी में बड़ उत्री होगी जैसे आपका मनुबल भी बढ़ेगा, कारिक्षेत्र में अच्छे संबंद बना कर रखने से आपको लाब मिलेगा, भाग्ये का साथ आपको मिल सकता है, हाला कि पिदा जी से दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, भाई बहनों से संबंद खराब हो सकते हैं, पारिवारिक जीवन ठीक ठाक रहेगा, लव लाइफ के लिए आज का दिन उतार चड़ाव से भरा रहने व भाई बहनों से संबंद खराब हो सकते हैं, पारिवारिक जीवन ठीक ठाक रहेगा, लव लाइफ में दिन उतार चड़ाव से भरा रहने वाला है, व्यवसाय करने वाले लोग अपनी सफलता से खुश रहेंगे, धन का आगमन होगा, जौब में संधर्ष की संभावना रहे तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना मेश राशी वालों का 11 और 12 फरवरी 2021 का देनिक राशी फल, दोस्तों वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जयमातादी जरूर लिखें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल पहले धन्यवाद